हलो फ्रेंट्स, वेलकम टु मैच जा, मैंसल फ्राज़कॉं फ्रेंट्स, आज इस शेर के हम बात करेंगे, वो है स्टेट बैंक ओफ इंडिया का है फ्रेंट्स, इस शेर को मैंने बहुत पहले भी कई वार रेकमेंड किया 493 पे, 470 पे, 444 पे और 500 प्लस भी आया, वापस 500 से कम भी इसने डाउनफाल दिखाया, फिर वापस 500 प्लस आया, मेरी कंप्लेट रिकमेंडेशन थी, कि 550 प्लस का टार्गेट अचीव करेंगा, और फ्रेंट्स, पीविएसली 550 के आसपास भी आकर के गया, और वापस इसने डाउनफाल दिखाया और वापस अपट्रक मोमेंट पर जितनी बार ही डाउनफाल गया, उतनी बार ही मैंने आपको इंवेस्टमेंट करने की सला दे, बैटर लेवल, बैटर फंडमेंटल, बैटर रिजल्ट्स, बैटर फ्यूचर, बैटर फ्यूचर, इसको रिकमेंडेशन जो भी मैं देना चा करता है कि 528 तक आगया, अचीव करें, आप मेरी चैनल को अनलाइज कर लीजिए, कि मैं हमेशा बाइंग लेवल उस प्राइस के आसवास बताता हूं, जिससे कि एक अपट्रक मोमेंट आने के आदमें, आपको आपके इंवेस्टमें पर अच्छा रिटन मिलता है, तो मैं क 530 के आसपा अभी शेयर है, स्टॉंग मोमेंटम मुझे इसका लग रहा है, और अभी 550 बहुत जल्द क्रॉस करके 600 प्लस चला आएगा, अगर आप इंवेस्टमेंट करके बने हैं, इसमें बिलो रूपीज 500, बिलो 450, आपने बहुत पहले भी इंवेस्टमेंट कर रखा इस अभी इसको आख में चोली खेल ली खेल चुका है 500 लो अप लो अप लो अप लेकिन अब मुझे लगता है कि स्ट्रॉंग फंडमेंटल, स्ट्रॉंग सपोर्ट और स्ट्रॉंग टार्गेट विदिन फ्यू डिज यह हो सकता है, अपने 600 प्लस के टार्गेट हो अच्छिव आपको कहता हूं किस स्क्रिप्ट के बारे में ताकि आपको आपके इंवेस्टेट पर अच्छा रिटर मिलता रहा है, तो फ्रेंट्स वाच कीजी, सब्सक्राइब कीजी, अनलाइज कीजी और प्लीज मोटिवेट कीजी मुझे ताकि मैं इस तरह के वीडियो बना करके कि आपको आपके इंवेस्टेट पर अच्छा प्रॉफिट होता रहा है, तो फ्रेंट्स, थैंक्स वर वाचिंग, हैव नाइस टाइब,